नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth SaGa. Twenty eight of July two thousand twenty four Sunday के दिन कई सारे stocks हैं जिनमें कि इस वीकेंड में न्यूज़ है, लेकिन हम लोग स्टडी करेंगे सेवन stocks जिनकी न्यूज़ भी स्टडी करेंगे, उनके चार्ट्स को भी स्टडी करने की कोशिश करेंगे क्योंकि उनमें बड़ा मूवमेंट कल के दिन आ सकता है। सो, उससे पहले दोस्तों आपको एक गुड न्यूज़ पता होनी चाहिए कि इंडिया की ओलंपिक मेडल टैली में सबसे पहला एक मेडल आ चुका है जो कि है ब्रॉन्ज, और वो जो कि आया है शूटिंग के इवेंट में। फिलहाल दोस्तों बात करते हैं हम लोग stock के बारे में। Stock का नाम है एम सी एक्स। अब एम सी एक्स में रिजल्ट्स आए हैं, results have come far better. अच्छा, अगर हम लोग बात करें कैसे रिजल्ट्स आए हैं, पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में प्रॉफिट 25% ऊपर है और पिछले साल के कंपैरिजन में प्रॉफिट चार गुने से भी ज़्यादा बढ़ चुका है। 460% की ग्रोथ हमको दिखाई पड़ी है प्रॉफिट्स में as compare to last year. धंधे के बारे में बात करें, रेवेन्यू के बारे में बात करें, पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 29% ऊपर है और पिछले साल के कंपैरिजन में 61% अप है प्रॉफिट्स। मार्जिन्स पिछले साल थे दोस्तों 7.33%, जो कि बढ़ करके अभी 56.5% आए हैं और पिछले क्वार्टर में 56.3% थे। Stock के बारे में बात करें, stock के चार्ट के बारे में बात करें, जैसे कि मैंने आपको बताया पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 25% अप है प्रॉफिट और जैसा कि आप देख पा रहे हैं stock 3200 से 4200 एक बड़ी रेंज में ट्रेड करता है। Can you see it here? So दोस्तों अभी 3200 से तो stock ऑलरेडी जंप करके 4200 के जोन में ऑलरेडी चल रहा है और रिसेंटली जब से इलेक्शन के रिजल्ट्स आए थे तब से तो stock हैज़ रिजन ऑलमोस्ट अगर आप देखें तो क्लोज टू थर्टी थर्टी थ्री परसेंट और stock के रिजल्ट्स भी अच्छे हैं। मेरे हिसाब से कल के दिन stock में एक अच्छे इंपॉर्टेंट मूवमेंट की एक्सपेक्टेशन आपको रखनी चाहिए। Stock के लिए क्रूशियल लेवल है 4265। 4265 stock का ब्रेकआउट लेवल है, जो कि अगर stock ब्रेक करता है तो यहाँ से सीधे सीधे हज़ार पॉइंट की अपसाइड साफ साफ दिखाई पड़ रही है। तो ब्रॉडली यहाँ से stock 5200, 5300 के आसपास जाता हुआ दिखाई पड़ सकता है। All eyes on 4265 levels. एक और भी stock है दोस्तों जिसका नाम है आई एफ बी इंडस्ट्रीज़। जिनको पता नहीं है उनको बता देना चाहता हूँ आई एफ बी इंडस्ट्रीज़ क्या करती है, अप्लायंसेस बनाती है। जैसे कि आपने वर्लपूल के अप्लायंसेस देखे हैं, एल जी के अप्लायंसेस देखे हैं, वैसे ही I F B home appliances बनाता है। और पिछले कंपनी के परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो पिछले साल के कंपैरिजन में जो होम अप्लायंसेस का रेवेन्यू है वो 19% ऊपर भागा है। वहीं पर इंजीनियरिंग के रेवेन्यू रेवेन्यू के बारे में बात करें तो पिछले साल के कंपैरिजन में 9% का जंप है। अच्छा, अप्लायंसेस का प्रॉफिट पिछले साल के कंपैरिजन में बात करें तो 462% भागा है। बाप रे बाप। So you can understand the kind of jump which has come in appliances business. और अगर बात करें इंजीनियरिंग के बिजनेस में तो पिछले साल के कंपैरिजन में 66% का प्रॉफिट्स भागे, बढ़े, इंप्रूव हुए। अच्छा, stock के बारे में बात करें दोस्तों तो stock भी अच्छा खासा रनअप कर चुका है। I will not से कि stock रनअप नहीं किया है। 2024 की स्टार्टिंग में हज़ार रुपये के प्राइस पे stock ट्रेड कर रहा था, अभी 1800 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है stock. लेकिन stock में इंटरेस्टिंग चार्ट एनालिसिस है। Stock को देखें दोस्तों तो stock ने पहली चीज़ तो राउंडिंग बॉटम पैटर्न कंप्लीट किया है। राउंडिंग बॉटम पैटर्न कंप्लीट करने के बाद stock ने ब्रेकआउट नो रिट्रेसमेंट के बाद ब्रेकआउट दिया है। ओवरऑल stock का चार्ट स्ट्रक्चर काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिखाई पड़ रहा है और यहाँ से stock अगर आप मुझसे पूछें तो ऑलमोस्ट 2200 2300 तक की जाने की क्षमता रखता है। सो अगर आप यहाँ से इस इस मार्जिन को देखें तो which is close to 800 points, तो यहाँ से अगर 800 पॉइंट्स के बारे में बात करें तो क्लोज टू 2200 2300 तक के लेवल्स आपको आईएफबी इंडस्ट्रीज़ में आने वाले कुछ हफ्तों या महीनों में दिखाई पड़ सकते हैं। अब आप में से कई सारे लोग हैं जो कि गारंटी मांग मांगते हैं कि सर इसकी क्या गारंटी है, stock पहुंच जाएगा। कोई गारंटी नहीं भाई, मैं गारंटी नहीं दे सकता क्योंकि ये stock market है। This is not not mathematics, this is research and analysis. Analysis के बेसिस पे जो हमें सही लगता है वो हम आपके साथ स्टडी कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं। उसको आप अपने वॉच लिस्ट पे ऐड करिए, इसको देखिए, फ्रंट टेस्ट करिए, स्टडी करिए, ताकि इस प्रकार के चार्ट स्ट्रक्चर कभी भविष्य में आपके सामने आते हैं तो आप कॉन्फिडेंटली ट्रेड कर सकें। नेक्स्ट stock दोस्तों जिसमें कि रिजल्ट्स आए हैं, stock का नाम है डॉक्टर रेड्डीज़ और रिजल्ट्स कोई बहुत बम बहुत विस्फोटक नहीं है। पिछले साल के कंपैरिजन में जो प्रॉफिट है वो एक परसेंट डाउन है। वहीं पर बात करें हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में प्रॉफिट सिक्स परसेंट ऊपर है। अच्छा, अगर हम लोग बात करें रेवेन्यू की तो पिछले साल के कंपैरिजन में रेवेन्यू फोर्टीन परसेंट ऊपर है, whereas if you talk about the last quarter the revenue is up eight percent. लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी में आपको ड्रॉप दिखाई पड़ा है और उसके पीछे का रीज़न है मार्जिन्स। पिछले साल जहां कंपनी के मार्जिन्स थे थर्टी पॉइंट फाइव परसेंट के, जो कि अभी रिड्यूस होकर के अभी हो गए हैं twenty seven point seven percent and that is the reason why the profits have dropped. Although stock में एक गुड न्यूज़ है कि कंपनी ने वन टू फाइव का शेयर स्प्लिट अनाउंस किया है, मतलब stock का प्राइस अभी चल रहा है ऑलमोस्ट सेवन थाउजेंड के आसपास, तो ये शेयर्स पांच भागों में डिवाइड हो जाएंगे। तो अब मतलब आप सीधे समझ लीजिए सिक्स एट नाइन टू अगर stock का प्राइस है तो डिवाइडेड बाय फाइव, अगर आपके पास एक शेयर है तो आपके पास पांच शेयर हो जाएंगे, उनकी वैल्यू होगी ये, समझ गए। लेकिन कोई ऐसा नहीं है कि एक्स्ट्रा शेयर आपको मिलेंगे, एक शेयर पांच भागों में स्प्लिट कर जाएगा। तो this is the only good news, results are average. जबकि stock के बारे में बात करें तो stock रिसेंटली अच्छा रन अप कर चुका है। अच्छा, stock का चार्ट स्ट्रक्चर भी काफ़ी अच्छा हो चुका है। अगर आप देखें तो ब्रेकआउट करने के बाद, रिट्रेसमेंट करने के बाद पॉजिटिव होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। तो results are average but the stock chart is looking very positive. Next stock है दोस्तों एनटीपीसी, जिसके कि नतीजे आए हैं। नतीजे कोई बहुत अच्छे नहीं हैं और मिक्स हैं। I will not say bad also, not good also. पिछले साल के कंपैरिजन में जो प्रॉफिट है वो ग्यारह परसेंट बढ़ा है और पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में नाइनटीन परसेंट डाउन है। This is something which is negative. Flat हो जाता तो भी समझ में आता था, लेकिन नेगेटिव हो गया दोस्तों। वहीं पर बात करें रेवेन्यू की तो पिछले साल के कंपैरिजन में रेवेन्यू फोर्टीन परसेंट ऊपर है और पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में revenue is up only four percent.
मार्जिन्स पिछले साल 29.05% मार्जिन्स थे, जो कि रिड्यूस होकर के अभी बचे हैं 28% के मार्जिन्स, और पिछले क्वार्टर में 26.65% के मार्जिन्स थे। तो ओवरऑल अगर आप देखें तो एवरेज ही नंबर्स हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत अच्छे या बहुत ख़राब। Stock के बारे में बात करें तो Stock का एक बहुत ही छोटा सा रेंज है जिसमें कि Stock पिछले 3-4 महीनों से ट्रेड कर रहा है 352, 370, 380। Stock इसको अभी अभी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ही ब्रेकआउट किया है। Stock का चार्ट स्ट्रक्चर तो ठीक दिख रहा है, लेकिन Stock के रिजल्ट्स एवरेज हैं। तो I will personally wait for the reaction tomorrow. अगर कल के दिन Stock पॉजिटिव रहता है, इन एवरेज रिजल्ट्स को डाइजेस्ट कर जाता है, तब तो ठीक है, अदरवाइज़ देखा जाएगा बाद में। एक और Stock है दोस्तों जिसके बड़े ही बम्पर रिजल्ट्स आए हैं, Stock का नाम है पीएनबी। अब पीएनबी दोस्तों आपको मालूम नहीं है तो आपको याद दिला देना चाहते हैं, 2017-18 में मेहुल चौकसी, नीरव मोदी, विजय माल्या, ये सारी की सारी पार्टी ने बहुत ज़्यादा कहर ढाया था पीएनबी पे। नीरव मोदी, मेहुल चौकसी के, के पूरे के पूरे सिनेरियो के बाद अगर आप देखें तो Stock में बहुत बुरी गिरावट आई थी, क्योंकि they had created lot of NPAs. Specifically अगर आप पूछें तो पीएनबी की हालत सबसे ज़्यादा ख़राब थी। और Stock के बारे में बात करें तो stock went as low as 25 rupees in 2021, 25 रुपये का शेयर हो गया था। अगर आपको याद नहीं है तो आपको याद दिला देना चाहते हैं। अच्छा, ये आपके सामने ही तो है। 2022 में देखो दोस्तों Stock 25 रुपये का था। 25 रुपये का शेयर इस समय ट्रेड कर रहा है 125 रुपये के आसपास। Stock के रिजल्ट्स भी इंप्रूव हुए हैं, यही रीज़न है कि Stock में रिकवरी हुई है, लेकिन अपने हाई से Stock अभी भी बहुत नीचे है। अगर आप देखें तो Stock का हाई 275 का था इन 2009-10। उसके बाद Stock में डाउनफॉल आती रही आती रही। उसके बाद नीरव मोदी और मेहुल चौकसी ने तो बैंक को ले ही डाला। Stock went as low as 25 rupees. अच्छा, Stock के रिजल्ट्स के बारे में बात करें तो रिजल्ट्स अच्छे हैं, मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत अच्छे हैं, but results are good. There is there should not be any hesitation in saying results to be good because the results are actually good. अगर Stock के रिजल्ट्स के बारे में बात करें तो प्रॉफिट जो कि पिछले साल थे 1260 करोड़, 1260, जो कि बढ़ के अभी आए हैं 3251 करोड़, तो एक बेहतरीन रिजल्ट्स आए हैं। वहीं पर पहले तो एसेट क्वालिटी के बारे में बात करना भी ज़रूरी होता है दोस्तों। बैंक्स में प्रॉफिट से ज़्यादा ज़रूरी है एसेट क्वालिटी। पिछले क्वार्टर में जहां कंपनी के ग्रॉस एनपीए वर 5.73%, जो कि बहुत ज़्यादा है बाय the way, जो कि रिड्यूस होकर के बचे थे सिर्फ अभी बचे हैं 4.98%। बहुत ही शानदार इंप्रूवमेंट है एसेट क्वालिटी में। वहीं पिछले क्वार्टर में जहां कंपनी के जो एसेट क्वालिटी थी 0.73% के नेट एनपीए थे, जो कि रिड्यूस होकर के भी बचे हैं 0.60। तो हर एक फ्रंट पे बेहतरीन नतीजे हैं। I am expecting the levels of 150 in a very short span of time. तो यहाँ से Stock में 150 तक के लेवल्स तो साफ साफ दिखाई पड़ रहे हैं। अब दोस्तों ये बड़ा इंटरेस्टिंग होगा कि Stock इस लेवल्स के बाद नीचे आ जाएगा कि इसको ब्रेकआउट करेगा। अगर ब्रेकआउट करता है दोस्तों तो Stock 225 और 250 तक की भी जाने की क्षमता रखता है। सो ओवरऑल अगर हम बात करें दोस्तों, Stock प्रेजेंटली ट्रेड कर रहा है 120 के आसपास। जो पहला लेवल है दोस्तों which I am expecting in the stock is somewhere close to 150 170, और उसके बाद तो sky is the limit for PNB.
एक और रिजल्ट है दोस्तों जो इसके रिजल्ट से मैं बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं हूँ। Stock का नाम है आर ई सी। ऑल्दो पिछले साल के कंपैरिजन में प्रॉफिट साढ़े चौदह परसेंट ऊपर हैं, लेकिन पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में प्रॉफिट छोटे मोटे नहीं, 33.9% डाउन है, एक थर्ड प्रॉफिट ड्रॉप हो गए हैं, which is which according to me is poor results. अच्छा, क्योंकि stock को देखें दोस्तों तो stock ये ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है, बहुत महंगे वैल्यूएशन पे stock ट्रेड कर रहा है। नॉट महंगे वैल्यूएशन पे दोस्तों, ये stock अभी भी 10 के नीचे के पी पे ट्रेड कर रहा है, लेकिन प्रॉफिट्स में ड्रॉप होना वो भी quarter on quarter is I don't think so, because अभी तो केपेक्स भी गवर्नमेंट ने रिड्यूस कर दिया है। और uh, अच्छा, अब हम बात करें प्रॉफिट्स तो मैंने आपसे डिस्कस कर लिए। वहीं पर नेट इंटरेस्ट इनकम के बारे में बात करें तो पिछले साल के कंपैरिजन में नेट इंटरेस्ट इनकम 31.5% ऊपर है। इसका मतलब है कि प्रोविजनिंग बढ़ी है तभी ये you know interest income बढ़ी है, लेकिन प्रॉफिट कम आया तो प्रोविजनिंग बढ़ी है, प्रोविजनिंग बढ़ी है। पिछले साल जहां कंपनी की प्रोविजनिंग थी मात्र 319.5 करोड़, जो कि बढ़ के अभी करी गई है 472.6 करोड़। अच्छा, यही रीज़न है। प्रोविजनिंग का मतलब क्या होता है दोस्तों कि बैंक्स कितना अमाउंट सेट असाइड कर रहा है, अपने पास एक रख ले रहा है कि बाई चांस ये बैड लोन होंगे तो इनको हम लोग इससे सेट ऑफ कर देंगे। यही रीज़न है कि, आ, कि stock के प्रॉफिट्स में आपको ड्रॉप दिखाई पड़ रहा है, वरना नतीजे उतने ख़राब नहीं हैं। अब प्रोविजनिंग बढ़ने के कारण दोस्तों मार्केट इसको कल कैसा रिएक्ट करेगी, बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। Stock के बारे में बात करें, stock का एक ब्रेकआउट लेवल है वो है फोर हंड्रेड सिक्स हंड्रेड फोर्टी सिक्स। जहाँ तक लगता है दोस्तों मेरे हिसाब से बहुत क्लियर कट अच्छे रिजल्ट्स तो नहीं है, तो कल के दिन इसमें प्रेशर दिखाई पड़ सकता है। इसके अलावा दोस्तों एक और stock है जिसका नाम है ICICI bank. Results are good and results are good as expected. अब आप पिछले साल से ही कंपेयर कर लें, stock पिछले साल के कंपैरिजन में प्रॉफिट साढ़े चौदह परसेंट ऊपर है, पिछले साल के कंपैरिजन में नेट इंटरेस्ट इनकम साढ़े सात परसेंट ऊपर है, और ओवरऑल अगर आप पूछें इंटरेस्ट इनकम तो सेवनटीन परसेंट ऊपर है। तो एक बेहतरीन रिजल्ट्स हैं। I will not से कि results are bad at all. अच्छा, यहाँ पर हम लोग के लिए एसेट क्वालिटी को देखना भी बहुत ज़रूरी है। तो एसेट क्वालिटी के फ्रंट पे हर एक प्राइवेट सेक्टर बैंक में थोड़ी सी प्रॉब्लम दिखी है, फिर चाहे वो I D F C first bank हो या फिर आर बी एल बैंक हो या फिर बड़े banks like H D F C bank हो। तो आई सी आई सी आई बैंक में भी अगर हम लोग बात करें तो नेट एन पी ए पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में तीन परसेंट बढ़ा है और पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में नेट एन पी ए six percent बढ़ा है। सो एसेट क्वालिटी के फ्रंट पे हमें अंडर परफॉर्मेंस दिखाई पड़ी है। बाकी overall results are good, results are better than the other private limited companies, private limited banks like Kotak Mahindra bank, H D F C bank, जहाँ पे H D F C bank के तो प्रॉफिट्स में भी ड्रॉप हो गया था। तो यहाँ पर जो एसेट क्वालिटी है वहाँ पर थोड़ा सा कंसर्न है। ओवरऑल रिजल्ट्स आर ओके, तो I am not expecting much fireworks, लेकिन फिर मतलब बाकी सारे बैंक से कंपैरिजन में stock के results are okay okay, not bad. अच्छा, वहीं पर stock के बारे में बात करें तो stock भी अपने ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है। Stock का लाइफ टाइम हाई बारह सौ पचास का हर stock इस समय बारह सौ सात पे चल रहा है। तो मेरे हिसाब से stock में कुछ नेगेटिव ना होने के कारण, other than of course the N P A front, ज़्यादा कुछ खास नेगेटिव नहीं है। तो नेगेटिव ना होने के कारण मार्केट इसको पॉजिटिवली ले सकती है। But it will be very very interesting to see. मेरे हिसाब से आई सी आई सी आई बैंक में कोई भी पोजीशन तभी दोस्तों मेरे हिसाब से बनानी चाहिए जब stock 1250 के लेवल्स को ब्रेकआउट करे, क्योंकि stock अभी बिल्कुल भी वैल्यू तो ऑफर कर नहीं रहा है कि भाई यहाँ से एचडीएफसी बैंक के तरीके 1850 का हाई है और stock 1600 पे चल रहा है तो यहाँ पर एक वैल्यू मिल रही है, 15% के आसपास नीचे है। लेकिन ये stock हमको वैल्यू भी ऑफर नहीं कर रहा और रिजल्ट भी आ, ओके ओके हैं। तो मेरे हिसाब से कल के दिन stock पर नजरें होनी चाहिए। I will personally wait for stock to break out its 1250 levels, then only I will enter. That's all from my friends. Thank you so very much. I hope this video was helpful for you. Bye bye for now.